हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मैं गायत्री आसेरी आज आपको पुराने शॉल को रीयूज़ करने का बेस्ट आइडिया बताने वाली हूँ, क्योंकि अक्सर क्या होता है कि जब अपने शॉल को पहनते हैं तो वो आपका शॉल इधर उधर लटकता रहता है और उसको आप अच्छी तरह से हैंडल नहीं कर पाते हो। तो आज मैं आपको ऐसा आइडिया दूंगी जिससे आप शॉल को अच्छी तरह पहन भी सकोगे और हैंडल भी कर पाओगे। तो आज मैं आपको इस स्टोल से poncho बताने वाली हूँ। तो आप स्टोल या शॉल कुछ भी ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे ये स्टोल लिया हुआ है। तो poncho बनाने के लिए पहले आपको स्टोल का मेज़रमेंट लेना होगा, यानी कि इसकी लंबाई और चौड़ाई लेनी होगी कितनी है। तो पहले मैं आपको बता देती हूँ कि मेरे स्टोल की लंबाई और चौड़ाई कितनी है। तो मेरे यहाँ से ये जो स्टोल है वो फोल्ड है और नीचे से ब्लैक कलर का है। तो ये मैंने यहाँ पे इसको फोल्ड करके रखा हुआ है और उसकी फोल्ड में जो लंबाई है वो मेरी साढ़े अड़तीस इंच है और जो इसकी विड्थ है, जो इसकी चौड़ाई है वो मेरी यहाँ पे साढ़े सत्ताईस इंच है। तो यहाँ पे मैं इसकी स्टोल की चौड़ाई भी कम करूँगी और जो इसकी लंबाई है वो भी मैं कम करूँगी, क्योंकि इसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों ही ज़्यादा है। तो यहाँ पे मैं जो स्टोल है उसकी लंबाई पैंतीस इंच रखूँगी और मैंने मेज़रमेंट नीचे से, यानी कि जहाँ से इसके टसल है वहीं से ही मैंने मेज़रमेंट लेना शुरू किया है और जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा वो ऊपर की तरफ जहाँ से फोल्ड भाग है वहाँ से निकल जाएगा। तो मैंने यहाँ पे ये पैंतीस इंच का निशान लगाया है। तो आपको भी इसी प्रकार करना है। तो ये आपका कम या ज़्यादा भी हो सकता है या आपका पूरा पूरा भी हो सकता है। अब इसके बाद इसकी चौड़ाई रखनी है और चौड़ाई कैसे रखनी है कि जितनी भी आपने इसकी लंबाई रखी है उसमें से आपको ग्यारह या बारह इंच माइनस करना है और उतनी ही आपको चौड़ाई रखनी है। जैसे मैंने पैंतीस इंच की इसकी लंबाई रखी है तो उसमें से मैंने ग्यारह इंच माइनस किया है और उसके बाद मैंने चौबीस इंच रखा है। लेकिन मेरा जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी मैं कटिंग नहीं करूँगी, मैं उसको साइड में से फोल्ड कर लूँगी दोनों तरफ से। तो मेरा ये चौबीस इंच का कपड़ा तैयार हो जाएगा चौड़ाई में। तो इसी प्रकार आपको भी दोनों तरफ से कपड़े को फोल्ड करने के बाद सिलाई कर लेनी है ताकि कपड़े की कटिंग ना हो और बॉर्डर भी बन जाए। तो आपको poncho बनाने के लिए इसकी लंबाई और चौड़ाई का पूरा हिसाब रखना पड़ता है। जितनी भी आपने लंबाई रखी है उसमें से आपको ग्यारह या बारह इंच माइनस करना है और जितना भी उसके बाद आता है उतनी ही आपको चौड़ाई रखनी है, तभी आपका poncho बन पाएगा। तो मैं यहाँ पर इसकी जो लंबाई है वो पैंतीस इंच पूरे में रखूँगी पहले। तो पैंतीस इंच का मैं पूरे में निशान लगाऊँगी। तो आप इसके लिए स्टोल या शॉल कुछ भी ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे पैंतीस इंच का निशान लगा लिया। अब इसके बाद ही यहाँ पे लाइन लगाते हुए इसकी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी मैं कटिंग कर लूँगी। और आपको ये ध्यान रखना है कि मैंने फोल्ड बाकी तरफ से इसकी कटिंग की है। मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अब इसके बाद मैं साइड से भी इसको फोल्ड कर लूँगी। और आज मेरा गला भी थोड़ा ख़राब है। और यदि आप न्यू हो और वीडियो को देख रहे हो और वीडियो को देखने के बाद यदि आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि मैं इजी तरीके से ही कटिंग और स्टिचिंग से जुड़ी वीडियो डालती रहती हूँ।
तो इस प्रकार मेरा दोनों तरफ से ये बॉर्डर बनकर रेडी हो जाएगा। क्योंकि मैं दोनों तरफ से इसको पहनने वाली हूँ तो आपको poncho बनाने के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। सिर्फ एक कटाई और दो सिलाई में आपका दस मिनट में poncho बनकर रेडी भी हो जाएगा। तो आप इसी प्रकार poncho बना सकते हो। तो इसकी सिलाई लगाने के लिए अपने मशीन पे चलते हैं। तो इस प्रकार आपको बॉर्डर को फोल्ड करने के बाद ऊपर से सिलाई लगानी है। तो इस प्रकार ये आपकी बॉर्डर भी बन जाएगी दोनों तरफ से और आपका स्टोल भी ख़राब नहीं होगा। यदि आपके शॉल में या स्टोल में बॉर्डर नहीं है तो आप फिर भी आप इस प्रकार सिलाई लगा सकते हो, यानी कि कपड़े की चौड़ाई कम करने के लिए इस प्रकार आप सिलाई लगाइए तो आपका जो स्टोल ख़राब नहीं होगा। तो मैंने इस पर ये सिलाई लगा ली है, यानी कि इसके चारों किनारे पे मैंने इसको कपड़े को फोल्ड कर लिया और सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद मैं आपको इसका मेज़रमेंट करके दिखा देती हूँ कि मेरा ये प्रॉपर है या नहीं है। तो मेरा ये चौबीस इंच तैयार हो गया है। अब इसके बाद आपको ऊपर वाले पीस को उठा लेना है और नीचे वाले पीस को आपको सीधा रखना है, यदि आपको एक तरफ से यूज़ करना हो तो। लेकिन मैं यहाँ पे दोनों तरफ से इसको यूज़ करने वाली हूँ। तो मैंने इसको पहले एक कपड़े को सीधा रखा है और दूसरे पीस को आपको उल्टा रखना है। तो इस प्रकार आपको उल्टा रखना है और जो इसके टसल आपको नीचे की तरफ रखने हैं और जो इसके दूसरे टसल है वो आपको एक साइड में रखने हैं। तो इस प्रकार आपको कपड़े को रखना है, जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ। अब ऊपर की तरफ आपको सिलाई लगानी है। तो इस प्रकार ये दोनों जो सीधे एक साइड आ जाएंगे आपके। लेकिन सिलाई लगाने से पहले आपको कपड़े को पहले अच्छी तरह से सेट कर लेना ताकि छोटा बड़ा ना हो, और ऊपर से सिलाई लगा लेनी है और उसके बाद इसको सीधा कर लेना है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको गुम सिलाई लगा के दिखाने वाली हूँ क्योंकि मुझे दोनों तरफ से यूज़ करना है। तो इसके लिए मैं कपड़े को ऊपर की तरफ लूँगी पहले, यानी कि दोनों पार्ट को मैं सीधा रखूँगी। इस प्रकार मैं सीधा रखूँगी और जो ऊपर वाला पार्ट है उसको थोड़ा सा ऊपर से फोल्ड करते हुए उसके किनारे पे रखते हुए सिलाई लगाऊंगी। यानी कि आपको पास से दिखा देती हूँ। इस प्रकार मैं ऊपर वाले कपड़े को मैंने थोड़ा सा ऊपर से फोल्ड किया है और उसके बाद नीचे वाले कपड़े पे रखते हुए मैंने पिन्ने लगाई है, यानी कि इसके बॉर्डर बॉर्डर पे रखते हुए मैं ये पिन्ने लगाऊंगी और यहाँ पे मैं पूरे पे सिलाई लगाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने बॉर्डर को सिर्फ आधा इंच के करीब ही अंदर की तरफ रखा है और उसके ऊपर मैंने कपड़े को रखते हुए ये पिन्ने लगाई है और पीछे की तरफ मैं बाद में ये किनारे किनारे सिलाई लगा लूँगी। तो पहले मैं आगे की तरफ सिलाई लगाऊंगी, उसके बाद मैं पीछे की तरफ सिलाई लगाऊंगी। तो मैं आपको सिलाई लगा के इस पर आपको दिखाती हूँ। तो मैंने यहाँ पे ये जहाँ मैंने पिन्ने लगाई थी वहाँ पे मैंने ये सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद मैं पीछे की तरफ भी इसके सिलाई लगा लूँगी किनारी किनारी, जिससे इसकी फिनिशिंग अच्छी तरह से आ जाएगी।
इसके दूसरी तरफ जो आपको धागे दिखाई दे रहे हैं वो जब आप किनारे किनारे सिलाई लगाओगे तो धागे बिल्कुल भी दिखाई नहीं देंगे। तो मैं आपको इस पे पूरे पे सिलाई लगाने के बाद दिखाती हूँ। तो मैंने यहाँ पे ये दूसरी किनारी पे भी ये सिलाई लगा ली है और इससे इसकी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आई है। तो मैं आपको इसको पास से भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, ये दोनों तरफ ही मेरी सिलाई लग चुकी है। इससे आपका जो मार्जिन है वो अंदर चला गया है और इससे आप दोनों तरफ से इसको पहन सकते हो। तो आप देख रहे होंगे। अब इसके बाद जिस तरह से ये रखा हुआ था उसी तरह आपको वापस इसको रखना है। इसके जो टसल है उसको नीचे की तरफ रखने हैं। अब इसके बाद जो इसका साइड वाला बॉर्डर वाला हिस्सा है उसी को ही लेना है और उसी को लेते हुए आपको जो ऊपर आपने कटिंग की हुई है उसी पे रखते हुए स्टिच करना है और ऊपर से आपका गला बनेगा। तो मैं इसी को ही जो साइड वाला हिस्सा है उसी को ही लेते हुए इसके ऊपर रखूँगी जहाँ से मैंने ये कटिंग की हुई थी ऊपर वाले हिस्से की। इसी प्रकार रखते हुए आपको स्टिच करना है। तो इस प्रकार आपका ये ऊपर से गला बन जाएगा। लेकिन मुझे यहाँ पे ये गुम सिलाई लगानी है जैसे मैंने पहले लगाई थी, तो उसके लिए मुझे अलग से इसकी सिलाई करनी होगी। लेकिन आपको इस प्रकार स्टिच करना और इसको सीधा कर लेना है। तो मुझे गुम सिलाई लगाने के लिए पहले मैं इसको सीधा करूँगी और सीधा करने के बाद इसको मैं इस प्रकार स्टिच करूँगी। लेकिन स्टिच करने से पहले मैं उसको अच्छी तरह से यहाँ पे पहले सेट करूँगी ताकि कोई छोटा बड़ा ना हो। तो इस प्रकार इसको रखूँगी और नीचे से उसी प्रकार मैं सिलाई लगाऊँगी जैसे मैंने पहले लगाई थी, यानी कि कपड़े को थोड़ा सा फोल्ड करूँगी और उसको बॉर्डर पर रखते हुए सिलाई लगाऊँगी। तो पहले मैं यहाँ पे निशान लगाऊँगी कहाँ तक मुझे ये रखना है। तो लेकिन उससे पहले मैं ये बॉर्डर पे आधा आधा इंच के करीब निशान लगाऊँगी ताकि ध्यान रहे सिलाई लगाते टाइम कि कपड़ा नीचे कितना आ रहा है। तो मैंने यहाँ पे आधे आधे इंच का निशान लगाया है और जो मैंने निशान लगाया उसी पे ही मैं इस कपड़े को फोल्ड करने के बाद उस पर रखते हुए सिलाई लगाऊँगी। तो इसी प्रकार पहले मैं यहाँ पे पिने लगाऊँगी पूरी में, उसके बाद मैं इसको सिलाई लगा लूँगी। तो इस प्रकार आपको सिलाई लगानी है। तो मैं आपको ये पूरे पे सिलाई लगाने के बाद फिर दिखाती हूँ। तो मैंने यहाँ पे ये पूरे पे सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद आपको पीछे की तरफ भी दूसरी किनारे पे भी सिलाई लगानी है, जिससे जो इसका अंदर का मार्जिन है वो अंदर चला जाएगा और इसकी फिनिशिंग भी अच्छी प्रकार आएगी। तो मैं इसकी पूरी बॉर्डर पे यानी कि किनारी पे एक सिलाई लगा लूँगी इस प्रकार। तो इससे इसका सारा मार्जिन अंदर चला जाएगा। तो मैं आपको इस पे पूरे पे सिलाई लगाने के बाद दिखाती हूँ। तो मैंने इसके दूसरी किनारे पे भी ये सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि इसकी फिनिशिंग कितनी आई है। अब इसके बाद इसको आपको इस प्रकार कर लेना है। तो ये इसका गला है। तो इसको आपको पतंग जैसी शेप में बना लेना है। इसके दोनों कोनों को मिलाते हुए पतंग जैसा बना लेना है। तो ये इस प्रकार बन जाएगा। तो आप इसको दोनों तरफ से ही पहन सकते हो। तो ये इसका गला है।
तो ये मेरा लंबाई में भी ज़्यादा है और मैं इसको दोनों तरफ से ही पहनने वाली हूँ। और ये मेरा अंदर से जो है ब्लैक कलर का है और बाहर से ये मेरा क्रीम है। मैं आपको सामने से इसकी शेप दिखाती हूँ कि कैसा बना है। बस आपको इसको बनाते टाइम यही ध्यान रखना है कि जो आपने इसका गला बनाया है वो आपके सिर में आना चाहिए। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि जितनी भी आपने इसकी लंबाई रखनी है उसमें आपको ग्यारह या बारह इंच माइनस करना है। उसके बाद आपको उसकी चौड़ाई रखनी है, वरना आपका जो गला वो सिर में नहीं आएगा। या आप पूरे सिर का नाप ले लीजिए, उसको हाफ कर लीजिए, उसके बाद आपको उसमें लंबाई में माइनस कर लीजिए, उतनी ही आप चौड़ाई रखिए। तो मैं आपको एक बार फिर कागज़ पे इसको बता देती हूँ। जैसे मैंने शॉल को फोल्ड किया, फोल्ड करने के बाद मैंने इसकी लंबाई ली और जितनी मैंने लंबाई ली है उसमें से मैंने ग्यारह या बारह इंच माइनस किया और जितना आया उतनी मैंने फिर चौड़ाई रखी उसकी, और उसके बाद ही मैंने इसकी कटिंग की है। तो इसी प्रकार आपको भी करनी है कि जितनी आपने लंबाई रखी है उसमें से आपको ग्यारह या बारह इंच माइनस करना है, उसके बाद ही आपको उसकी चौड़ाई लेनी है। तो ये देखिए आपको कैसा लगा। तो इस प्रकार मैंने इसको बना लिया और ये मेरा गला भी एकदम सही आया है। तो आप इसको दोनों तरफ से भी पहन सकते हो। और ये वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।